नमस्कार दोस्तों मेरे नाम है अमित and I make apps दोस्तों अगर आपके पास कोई application है या फिर आप कोई application बनाने की सोच रहे हो और आप चाहते हो कि आप अपनी application के तुरू double earning कर पाएं तो ये वीडियो को last तक देखना है क्योंकि इस वीडियो में आपको बताऊंगा कि कैसे आपको wallet system को अपनी application में डालके अपनी application की earning को double कर सकते हो wallet system डालने के क्या क्या आप फायदे होते हैं इन सारी चीजों के बारे में इस वीडियो में बात करूंगा बहुत कुछ आपको लोगों को सिखने को मिलने वाला है तो वीडियो को last तक जरूर से देखना और हाँ दोस्तों वीडियो अच्छा लागेगा तो like और share भी कर देना और ऐसी वीडियो देखने के लिए आप हम money देती है वो एक virtual currency की रूप में आप उसको देख सकते हैं अपने Paytm का यूज किया होगा Paytm में पहले क्या होता था कि आप उसमें अपने bank से उसमें पैसे add करते थे wallet में okay दिन उस wallet money को फिर आप यूज कर पाते थे दूसरी चीजों में okay उसको transfer कर पाते थे उससे product भी तो आप भी अपने application में ऐसा feature डाल सकते हैं कि जिससे की user अपनी wallet में money add कर सके okay तो एक तो तरीका होता है कि wallet में money आप bank के through add कर सकता है वो okay तो लेकिन most of the cases user ऐसा नहीं करते मतलब यूजर ऐसा prefer करना पसंद नहीं करते क्योंकि क्यों वो bank से wallet में money add करेंगे okay बेवाजा हाला कि अगर वो wallet में money add कर देंगे फिर उसको फिर से bank में transfer करना होगा because of some reason से वो ऐसा नहीं कर देंगे okay तो उनके wallet में money आएगी कैसे और यूज कर कैसे पाएंगे और इससे आपको benefit कैसे होगा okay तो इस process को हम देख लेते हैं यूजर के mobile phone में जो application है आपकी उसमें wallet का system है अब उसमें money add कैसे होगी उसके यूजर को तरह तरह के रास्ते दे सकते हो तरह तरह से रास्ते दे सकते हो जैसे कि आपकी application डाउनलोड करने पर आपने उनको कुछ reward की रूप में कुछ रूपए उनके wallet में डाल दिये okay तो wallet में डालने का मतलब यह नहीं हो कि आपने अपन wallet में जितनी भी चीज़े सो हो रही है आपने एक भी रूपिया उनके wallet में या फिर उनके bank में नहीं डाला है वो सिर्फ एक number है आगे आप सुनते जाओ कि इस number का कैसे use होगा तो एक तरीका तो यह हो गया इससे यह फाइदा होगा कि user जो है आपको user gain करने में आसानी होगी अगर आप उनको 15 रूपई 10 रूपई 20 रूपई मतलब जो भी आपका है अगर आपकी कोई service है कोई आप चीजें sell कर रहे हो अगर आप उनको install करने पर 10-15 रूपई का reward देते हो तो काफी अच्छी बात हो जाती है और खास बत यह रहती है कि आपने जो भी उनको reward दिया है और फिर वो उसको utilize करने के लिए उसको उपयोग करने के लिए आपकी product या service को खरिपते हैं purchase करते हैं मालो कि मेरे पास मेरी application में 200 रूपई का product है जो कि मैं अपनी application में sell कर रहा हूं और मैंने क्या किया user को 20 रूपई install करने पर दे दिया जब user मेरी application download किया तो मैंने उसको 20 रूपई reward के रूप में दे दिया इससे यूजर भी खुस हो गया और फिर उसने क्या किया अब उसको तो देखो मालो कि उसको लेना ही है मेरी product है और थोड़ा doubt में है लेकिन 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 अगर मालो कि मेरा कोई competitor वाली application उसके पास भी same product 20 रूपई में मिल रहा है मेरे पास भी same product 20 रूपई में मिल रहा है लेकिन यूजर क्या करेगा मेरी application से लेगा क्यों क्योंकि मैंने उसको 20 रूपई का reward दिया है और वह उस 20 रूपई का use तो करना ही चाहिएगा तो एक आपने समलों hook लगा दिया है customer को ताकि वह कहीं जाए नहीं तो जो भी 200 रूपई का product है वह खरीद लेगा तो 20 रूपई में 200 का product खरीद लेगा जिसमें से 20 रूपई उसके wallet करेंगे वह minus हो जाएंगे और 180 रूपया वह पे करेगा आपको ठीक है तो यहां पर वह जो वालेट का amount है जो currency ती सिर्फ एक number था वह यहां पर discount की form में तबद मतलब आप उसमें 100 रूपई margin ले रहे थे तो यहां पर आपको 80 रूपई के margin मिल गई 20 रूपई आपने discount दे दिया तो कछ इस तरीके से काम करता है wallet का system तो आप एक तो application install होने पर wallet डाल सकते हो wallet में money और दूसरा आप क्या कर सकते हो refer करने पर wallet money दे सकते हो जैसे कि मैं बो आपको कुछ specific amount मिल जाएगा तो इस तरीके से भी एक feature आप लगा सकते हो इससे फाइदा क्या होगा कि आपकी application ज्यादा ज्यादा distribute होगी application जो user है वो खुद आपकी application को distribute करेगा बहुत सारे आपने application देखा होगा जो कि मतलब यह पेमेंट सिस्टम वाली जो भी application गूगल पे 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 टीम इन्होंने बहुत ऐसी campaign चला है जहां पर refer करने पर आपको reward मिलता है cashback मिलता है यह सारी चीजें तो इन सबसे आप लोग सीख सकते हो यह लोग कैसे मतलब mind psychology से खेलते हैं लोगों के mindset से खेलते हैं तो ठीक उसी तरीके से आपको भी थोड़ा वोद को दिमा transfer करना होता है उसके पैसे को bank में transfer करना पड़ता है तो sometime थोड़ा सा difficult हो जाता है और थोड़ा मज़ा भी नहीं आता है अपने पास पैसा अगया फिर से उसको transfer करो तो इसका एक तोड़ है wallet system आप क्या कर सकते हैं आप wallet में उसकी money को add कर दीजी जैसा कि किसी बंदे ने आप 200 रुपए उसके wallet में add कर दिए तो wallet में add कि यह मतलब कि आपने bank से transfer नहीं किया आपने सिर्फ उसके wallet में 200 रुपए का एक amount add कर दिया एक सिर्फ एक number है उस 200 रुपए को क्या करेगा sometime कभी भी कोई product purchase कर दे लेगा तो use कर लेगा तो इससे क्या होगा जो आपके पास still आई ह वह जाएगी नहीं बस वह क्या रहेगा कि कभी दूसरे time पर किसी दूसरी product में वह use हो जाएगा तो यह सारे benefits हैं जो कि wallet system के तुरू आप अपनी application में लगा सकते हैं और अपनी application के तुरू जादा से जादा earning कर सकते हैं ऐसे बहुत सारी companies है जो कि wallet system का use करती है आपने application में रहता है grocery type के application में रहता है और इस type के बहुत सारी application है तो जिसमें wallet system रहता ही रहता है तो आप भी अपने application में wallet system लगवाईए और अपनी application के तुरू जादा से जादा earning किजिए और दोस्तों आपको कोई application बना नहीं है तो आप मुझसे भी contact कर सकता है यह मेरा WhatsApp number है तो लाइक करो शेयर करो और इसी वीडियो देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बिल आइकन दबाना मत भूलना तो चलिए पर मिलते हैं अगले और वे इंट्रेस्टिंग वीडियो में तब तक लिए आप अपना ध्यान लगखो गुद डे एंटेक केर